ओम नमो भगवते वासुदेवाय द्वादश मंत्र कहलाए। पावन मंत्र को जपने से विष्णु कृपा बरसाए। हरि कीर्तन में जाए तज ममता अभिमान, ज्यो ज्यो पग आगे बढ़े कोटिन यज्ञ समान। रूप चतुर्भुज धारी प्रभु शंख चक्र लिए हाथ, क्षीर सागर में रहते सदा सिंधु सुता के साथ। लक्ष्मीपति श्री हरि विष्णु जी जग के पालनहार, आई तेरे शरण में विनती करो स्वीकार। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। श्री राम बन कर आए किया रावण का संहार, धरती पर आकर सदा हरते पाप का भार। जब जब धरा पे पाप बढ़ा लेते हो अवतार, श्री कृष्ण बन कर किया कंस का तुमने संहार। बढ़ गया हिरण्यकश्यप का धरा पे अत्याचार, मार दिया दुराचारी को ले नरसिंह अवतार। हरि सुमिरन सबसे बड़ा, इससे बड़ा न कोई। ढाई अक्षर हरि नाम का जपे सो पंडित होई। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय।
तीनों लोक के दाता हरि, सारी दुनिया दास। लक्ष्मी जी सदा रहती है विष्णु जी के पास। हरि नाम ही सत्य है, मिथ्या सब संसार। अंत समय हरि नाम ही करता भव से पार। देवों के देव महादेव भी विष्णु को करे प्रणाम। तीनों लोक चौदह भवन सबसे बड़ा हरि नाम। हरि नाम की महिमा भारी कहते वेद पुराण। संकट में जब भक्त पुकारे प्रभु बचाते जान। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। राम ही मारे राम ही तारे, राम करे भव पार। अपने हाथों मार के पापी को दिए तार। अमर किया देवताओं को, अमृत किया प्रदान। जन्म मरण से मुक्त किए नारायण भगवान। हरि अंत है हरि शुरू, कण कण करते वास। बिन हरि कृपा तृण नहीं डोले, कितना हो करे प्रयास। हर प्राणी के श्वास में बन के हवा समाए। चक्र सुदर्शन धारी प्रभु सबको नाच नचाए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय। क्षीर सागर में रहते हरि, शेष की सैया लाए। साथ में लक्ष्मी बैठ के पावन चरण दबाए। हरि चरण से निकली गंगा जगतारिणी कहलाए।
नित गंगा स्नान से तन मन शुद्ध हो जाए। नाम जपत शिव अमर भयो, पाहरि से वरदान। अपने वश किए राम को पवन पुत्र हनुमान। चरणामृत नारायण का जो भी करे नित पान, कष्ट रोग से मुक्त हो जग में बने महान। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। नारायण सबके स्वामी, सारा जग है दास। हर पल नारायण रहते निज भक्तों के पास। नारायण के जपने से सुखी रहे परिवार। नारायण के संग लक्ष्मी भक्तों के आती द्वार। श्री नारायण लक्ष्मी का जिस घर में हो वास, धन बल बुद्धि विद्या वैभव सब कुछ उसके पास। परम पिता परमेश्वर सब देवों में महान, धरती के सारे प्राणियों का सदा करे कल्याण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय। सुर नर मुनि गुण गाते हैं, हरि से डरता काल। श्री हरि के भक्त है शिव शंभु महाकाल। बृहस्पतिवार व्रत जो करे श्रद्धा से मन लाए, उस पे श्री हरि विष्णु जी अपनी कृपा बरसाए। तुलसी दल दूध गंगा जल हरि के मन को भाए, सदा सुखी वो रहता है जो भी भोग लगाए। जब जब धरा पे पाप बढ़े प्रभु लेते अवतार, संत जनों की रक्षा करे असुरों का संहार। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ।
लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। एकादशी व्रत जो करे श्रद्धा से मन लाए, उस पे खुश होकर हरि अपनी कृपा बरसाए। विष्णु chlaisa नित पढ़े धर विष्णु का ध्यान, विष्णु के संग लक्ष्मी भी करती है कल्याण। कष्ट नशावन अखिल बिहारी शक्ति अपरंपार, नाम तेरो त्रिभुवन विख्यात जाने सकल संसार। सुंदर रूप मनोहर सूरत गलवे जंती माल, सत्य तुम ही हो सत्य नारायण बाकी माया जाल। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, भक्तों पे रहना सदा सहाय। सत्य सनातन धर्म तुम्ही संतों के सत्कर्म, उसको वैसा फल देते जिसका जैसा कर्म। कर वंदन कर जोर के संजय संग कैलाश, श्री हरि विष्णु विनय सुनो बना लो अपना दास। श्री विष्णु की Amritdhara जो भी सुने मन लाए, उसके घर धन वर्षा हो विष्णु होते सहाय। शिखा हाथ जोड़ के करती है प्रणाम, श्री हरि मेरे विष्णु करो पूर्ण सब काम। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ। लक्ष्मी संग विष्णु आओ, सुख समृद्धि बरसाओ।
श्री विष्णु सुनिए विनय, सेवक की चितलाय। कीरत कुछ वर्णन करूं, दीजे ज्ञान बताए।
नमो विष्णु भगवान खरारी, कष्ट नशावन अखिल बिहारी। प्रबल जगत में शक्ति तुम्हारी, त्रिभुवन फैल रही उजियारी। सुंदर रूप मनोहर सूरत, सरल स्वभाव मोहनी मूरत। तन पर पीतांबर अति सोहत, बैजंती माला मन मोहत। शंख चक्र कर गदा बिराजे, देखत दैत्य असुर दल भाजे। सत्य धर्म मद लोभ न गाजे, काम क्रोध मद लोभ न छाजे। संत भक्त सज्जन मन रंजन, दनुज असुर दुष्टन दल गंजन। सुख उपजाए कष्ट सब भंजन, दोष मिटाए करत जन सज्जन। पाप काट भव सिंधु तारन, कष्ट नाश कर भक्त उबारन। करत अनेक रूप प्रभु धारन, केवल आप भक्ति के कारण। धरणी धेनु बन तुम ही पुकारा, तब तुम रूप राम का धारा। भार उतार असुर दल मारा, रावण आदिक को संहारा। आप वराह रूप बनाया, हिरण्याक्ष को मार गिराया। धर्मत्स्य तन सिंधु बनाया, चौदह रत्नन को निकलाया। अमिलख असुरन द्वंद मचाया, रूप मोहनी आप दिखाया। देवन को अमृत पान कराया, असुरन को छवि से बहलाया। कूर्म रूप धर सिंधु मझाया, मंद्राचल गिर तुरत उठाया। शंकर का तुम फंद छुड़ाया, भस्मासुर को रूप दिखाया। वेदन को जब असुर डुबाया, कर प्रबंध उन्हें ढूंढवाया। मोहित बन कर खल ही नचाया, उस ही कर से भस्म कराया। असुर जलंधर अति बलदाई, शंकर से उनकी लड़ाई। हार पार शिव सकल बनाई, कीन सती से छल खल जाई। सुमिरन कीन तुम्हें शिवरानी, बतलाई सब विपत कहानी। तब तुम बने मुनीश्वर ज्ञानी, वृंदा की सब सुरति भुलानी।
देखत तीन दनुज शैतानी, वृंदा आए तुम्हें लपटानी। हो स्पर्श धर्म क्षतिमानी, हनासुर उर शिव शैतानी। तुमने ध्रुव प्रहलाद उबारे, हिरणाकुश आदिक खल मारे। गणकार आजा मिल तारे, बहुत भक्त भव सिंधु तारे। हरहु सकल संताप हमारे, कृपा करहु हर सिरजनहारे। देखहु मैं निज दर्श तुम्हारे, दीन बंधु भगतन हितकारे। चहत आपका सेवक दर्शन, करहु दया अपनी मधुसूदन। जानु नहीं योग्य जप पूजन, होय यज्ञ स्तुति अनुमोदन। शील दया संतोष सुलक्षण, विदित नहीं व्रत बोध विलक्षण। करहु आपका किस विधि पूजन, कुमति विलोक होत दुख भीषण। करहु प्रणाम कौन विधि सुमिरन, कौन भांति मैं करहु समर्पण। सुर मुनि करत सदा सेवकाई, हर्षित रहत परम गति पाई। दीन दुखिन पर सदा सहाय, निज जन जान लेव अपनाई। पाप दोष संताप नशाओ, भव बंधन से मुक्त कराओ। सुख संपत्ति दे सुख उपजाओ, निज चरणन का दास बनाओ। निगम सदा ये विनय सुनावे, पढ़े सुने सो जन सुख पावे।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। भक्तजनों, जब जब भक्तों पर भीड़ पड़ी है तब तब श्री हरि विष्णु जी ने अलग अलग रूपों में अवतार धारण कर भक्तों को पापों संतापों से मुक्त किया है। उनके प्रमुख अवतार हैं भक्तों, मत्स्य अवतार, वराह अवतार, कूर्म अवतार, नरसिंह अवतार, परशुराम अवतार, वामन अवतार, राम अवतार व कृष्ण अवतार। परंतु आज मैं आपको उनके मोहिनी अवतारों की दो प्रमुख संगीतमय कथाएं सुनाने जा रहा हूं, जिससे आपको ज्ञात होगा कि क्यों और कैसे श्री हरि विष्णु जी ने मोहिनी अवतार धारण किए और कैसे देवों का रक्षण किया। तो एक बार बड़ी श्रद्धा के साथ प्रेम से बोलिए, बोलिए श्री हरि विष्णु नारायण भगवान की।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
मोहिनी के रूप ने तो भक्तों को अपने तारा।
मोहिनी के रूप ने तो भक्तों को अपने तारा।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
पहली कथा सागर मंथन की है भक्तों। देव और दानव मिलकर सागर मंथन कर रहे हैं। मंथन से चौदह रत्नों के साथ साथ वैद्य धन्वंतरी अमृत कलश भी लेकर निकले, जिसे पाने को देव और दानव आपस में भिड़ गए थे भक्तों। दानव अधिक बलशाली थे, सो अमृत कलश लेकर भाग निकले। सभी देवी देवता श्री हरि नारायण की शरण में आए और अमृत कलश वापस लाने की गुहार करने लगे। भला अपने भक्तों की पुकार देवा नारायण कैसे न सुनते। उन्होंने मन ही मन एक युक्ति सोची। हे श्री हरि नारायण, विपदा हरो हमारी।
हे श्री हरि नारायण, विपदा हरो हमारी।
अमृत को ला दो वापस, हम हैं शरण तुम्हारी।
अमृत को ला दो वापस, हम हैं शरण तुम्हारी।
हमको तो आपका ही हे हरि तो है सहारा।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
भगवान श्री हरि नारायण ने मोहिनी का स्वरूप धारण किया भक्तों, और पहुंच गए असुरों के सन्मुख। उनके अतुलित सौंदर्य को देखकर सभी असुर कामातुर होकर उससे विवाह करने हेतु लालायित हो उठे। मोहिनी रूपी श्री हरि ने कहा, जो उनकी ताल से ताल मिलाकर नृत्य करेगा वो उसी के संग विवाह करेंगी। सारे असुर अमृत कलश को भूल उनकी ताल में ताल मिलाकर नृत्य में मगन हो गए भक्तों। और इसी में अवसर देखकर मोहिनी रूपी श्री हरि विष्णु ने अमृत कलश उठाया और अंतर्ध्यान हो गए तथा देवों के सन्मुख प्रकट होकर उन्हें अमृत पान करा, उन्हें अमरत्व प्रदान किया।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।
मोहिनी बने नारायण, असुरों को था नचाया।
मोहिनी बने नारायण, असुरों को था नचाया।
अमृत कलश उठाया, देवों को था पिलाया।
अमृत कलश उठाया, देवों को था पिलाया।
मोहिनी के रूप ने ही सभी देवों को था तारा।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
मोहिनी अवतार की दूजी पावन कथा भगवान शिव से संबंधित है भक्तों। दैत्य भस्मासुर ने भगवान शिव का कठोर तप किया और जब भगवान शिव उसे वरदान देने आए तो पहले तो उसने अमरत्व का वरदान मांगा। जब भगवान शिव ने इसे नीति स्वरूप न बताया तब उसने वरदान मांगा, हे भोलेनाथ, मैं जिसके सिर पर हाथ धरूं वो तत्काल भस्म हो जाए। भोले शंकर तो भोले हैं भक्तों, तत्काल प्रभाव से तथास्तु कह दिया। जैसे ही तथास्तु कहा तो वो असुर अपने वरदान को प्रमाणित करने हेतु भगवान शिव के सिर पर ही हाथ धरने के लिए उनके पीछे पीछे भागा। भगवान भोले शंकर आगे आगे भाग रहे हैं और असुर पीछे पीछे। भगवान भोलेनाथ भागकर श्री हरि की शरण में आए और अपने प्राणों की रक्षा की गुहार करने लगे।
भस्मा असुर से बच के विष्णु शरण में आए।
भस्मासुर से बच के विष्णु शरण में आए।
भोले शिव को तो बचाने मोहिनी का रूप धाए।
भोले शिव को तो बचाने मोहिनी का रूप धाए।
गए भस्मासुर के सन्मुख शिव का बने सहारा।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
भस्मासुर मोहिनी का अतुलित सौंदर्य देखकर भ्रमित हो गया भक्तों, और उससे विवाह करने हेतु आतुर हो गया। मोहिनी रूपी श्री हरि ने कहा कि यदि वो उसकी ताल में ताल मिलाकर नृत्य कर सकता है तभी वो उससे विवाह करेंगी। असुर तत्काल तैयार हो गया। फिर क्या था, जैसे जैसे मोहिनी नाचती असुर उसका अनुसरण करता रहता। नाचते नाचते मोहिनी ने अपना हाथ अपने ही सर पर रखा भक्तों। असुर ने भी उनका अनुसरण करते हुए वैसा ही किया और भगवान शिव के अवतार के अनुसार अपने सिर पर हाथ रखते ही वो तत्काल प्रभाव से भस्म हो गया। और इस तरह भगवान श्री हरि के मोहिनी स्वरूप ने भगवान शिव शंकर के प्राणों की रक्षा करी। भगवान भोले शंकर ने श्री हरि नारायण के चरणों में नतमस्तक हो उनकी जय जयकार करी। तो आप भी भक्तों भगवान श्री हरि नारायण की जय जयकार कीजिए। बोलिए भगवान श्री हरि विष्णु नारायण की।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।
मोहिनी का रूप धर के पापी असुर संघारा।
मोहिनी का रूप धर के पापी असुर संहारा।
शिव जी के प्राण राखे उनका बने सहारा।
शिव जी के प्राण राखे उनका बने सहारा।
चंदन तिलक ने भक्तों श्री हरि का नाम उचारा।
कैसे श्री हरि ने मोहिनी का रूप धारा।
पालन करता विष्णु जी हम आपका ध्यान लगाए, भक्ति भाव से आके शरण में आपकी महिमा गाए। जय लक्ष्मीपति जय नारायण जय चक्र सुदर्शन धारी, गदा पदम शोभे प्रभु के कर में जय बैकुंठ बिहारी।
जय लक्ष्मीपति जय नारायण जय चक्र सुदर्शन धारी, गदा पदम शुभ प्रभु के कर में जय बैकुंठ बिहारी।
जय चक्र सुदर्शन धारी।
हरि हरि बोल, हरि हरि बोल। नारायण हरि नारायण हरि नारायण हरि बोल।
क्षीर सागर में लगा के रहते शेष नाग की शैया, बैठ के आपके चरण दबाए संग में लक्ष्मी मैया।
ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण।
क्षीर सागर में लगा के रहते शेष नाग की शैया, बैठ के आपके चरण दबाए संग में लक्ष्मी मैया। भक्तों की रक्षा करने आते करके गरुड़ सवारी, गदा पदम शोभे प्रभु के कर में जय बैकुंठ बिहारी।
जय लक्ष्मीपति जय नारायण जय चक्र सुदर्शन धारी, गदा पदम शुभ प्रभु के कर में जय बैकुंठ बिहारी।
जय चक्र सुदर्शन धारी।
तीनों लोकों के दाता श्री हरि सारी सृष्टि चलाते हैं। जिस घर में लक्ष्मी संग आते उसको स्वर्ग बनाते हैं।
ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण।
तीनों लोकों के दाता श्री हरि सारी सृष्टि चलाते हैं। जिस घर में लक्ष्मी संग आते उसको स्वर्ग बनाते हैं। सर्व सुखों के दाता स्वामी आपकी महिमा न्यारी। गदा पदम शोभे प्रभु के कर में जय वैकुंठ बिहारी।
जय लक्ष्मीपति जय नारायण, जय चक्र सुदर्शन धारी। गदा पदम शुभ प्रभु के कर में जय वैकुंठ बिहारी।
जय चक्र सुदर्शन धारी।
हरि हरि बोल, हरि हरि बोल।
रूप चतुर्भुजधारी प्रभु जी सबके मन को भाते हैं। धन्य हो जाता जीवन उसका जो भी दर्शन पाते हैं।
ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण।
रूप चतुर्भुजधारी प्रभु जी सबके मन को भाते हैं। धन्य हो जाता जीवन उसका जो भी दर्शन पाते हैं। सबके कष्ट मिटाने आओ बुला रहे नर नारी। गदा पदम शोभे प्रभु के कर में जय वैकुंठ बिहारी।
जय लक्ष्मीपति जय नारायण, जय चक्र सुदर्शन धारी। गदा पदम शुभ प्रभु के कर में जय वैकुंठ बिहारी।
जय चक्र सुदर्शन धारी।